jharkhand में अगर आप ऑफिसर बनना चाहते हैं या jharkhand का कोई भी एग्ज़ाम अगर आप क्लियर करना चाहते हैं तो आपको jharkhand gs में अच्छी खासी कमांड होनी चाहिए। मैं बात कर लेता हूं सबसे पहले यहाँ पे jpsc एग्ज़ाम का पेपर सेकंड का। पेपर सेकंड जो है वो कम्प्लीटली jharkhand gs पर आधारित है। इसमें टोटल हंड्रेड क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, जिसका टोटल मार्क्स होगा वो दो सौ मार्क्स का होगा। प्रत्येक क्वेश्चंस का जो वैल्यू होगा, अंक जो होगा वो दो मार्क्स का होगा। आपको दो घंटे का समय दिया जाएगा और यही एक पेपर है जो आपको pt क्वालिफाई कराने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। आप यकीन मानिए कि हंड्रेड क्वेश्चंस है, अगर आप jharkhand gs को अच्छा से पढ़े हुए हैं तो आप सेवेंटी, एटी, नाइन्टी प्लस आप मार सकते हैं, अच्छा से अगर आप कॉन्सेप्ट करके पढ़ लिए हैं तो। इसके syllabus के रिगार्डिंग मैंने पहले भी वीडियो बनाया हुआ है, आप वहां से भी देख सकते हैं, और नहीं तो अभी इस वीडियो में आप यहाँ पे देख सकते हैं क्या-क्या syllabus jharkhand का इतिहास पढ़ना है आपको। इसमें से आपके आठ प्रश्न होंगे। jharkhand के आंदोलन के बारे में पढ़ना है, सात प्रश्न यहाँ से होंगे। jharkhand के विशिष्ट पहचान के बारे में आपको पढ़ना है। jharkhand का लोक साहित्य किस तरह का है, यहाँ का जो कल्चर है, किस तरह का डांस परफॉर्म किया जाता है, और यहाँ पे जो आपका है जो दर्शनीय स्थल है, आदिवासी की क्या संस्कृति है, इसके बारे में आपसे पांच सवाल यहाँ से पूछे जाएंगे। कुल मिलाकर के अगर हम बात करें तो jharkhand में जो भी चीज़ें हैं, चाहे वो साहित्य को लेकर के हो या फिर यहाँ के साहित्यकार के बारे में परिचय हो, jharkhand के प्रमुख शिक्षण संस्थान हो, खेल कूद jharkhand का कौन सा है, jharkhand के भूमि संबंधी जो अधिनियम है जैसे एसपीटी है, सीएनटी है, और आपका जो अन्य अदर जो भी यहाँ पे लॉ लैंड ऑर्डर्स लेकर के या फिर लैंड को आ, उसको सुधार को लेकर के जो भी अधिनियम है उसके बारे में यहाँ पे पढ़ना है। साथ ही साथ यहाँ पे देखेंगे कि आज़ादी के बाद से राज्य के आर्थिक विकास का इतिहास क्या रहा है, यानी jharkhand का, उससे आपका दस क्वेश्चन पूछा जाएगा। jharkhand के यहाँ के इंडस्ट्रियल पॉलिसी के बारे में, यहाँ पे विस्थापन नीति के बारे में, पुनर्वास नीति के बारे में आपसे छः प्रश्न पूछे जाएंगे। jharkhand के प्रमुख उद्योग और उसके नाम, इन तमाम चीज़ों से सवाल होंगे। यहाँ के परियोजनाएं किस तरह से है, किस तरह के इसके उप योजनाएं हैं, jharkhand का प्रबंधन कैसे है, यहाँ के जीव जंतु संरक्षण के क्या क्या कार्य हैं, कौन कौन सा पॉलिसी है, उससे भी सवाल पूछे जाएंगे। jharkhand का पर्यावरण संबंधी भी कुछ ऐसे तथ्य हैं तो उससे भी सवाल आपका आएगा। jharkhand का आपदा प्रबंधन बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से तो बच्चे एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ते हैं, अगर पाँच का पाँच यहाँ से उठा लेते हैं। और jharkhand के कुछ संबंधित विविध जो आपका मिसलेनियस जो चीज़ें हैं और यहाँ के करंट अफेयर, तो मैं इसको इसलिए ज़्यादा इंपॉर्टेंस दे करके आपको बताना चाह रहा हूँ कि jharkhand gs आपके स्ट्रॉन्ग होने चाहिए अगर jharkhand में अगर जॉब करना चाहते हैं तो, क्योंकि हंड्रेड क्वेश्चंस आपके यहाँ से हो गए। और जो मैंने इसके पहले जो वीडियो डाला था आपके लिए, उसमें आपके दस सवाल होंगे, वो भी jharkhand से होंगे। टोटल एक सौ दस सवाल होंगे, यानी आपका दो सौ बीस मार्क्स का जो है सिर्फ jharkhand से होगा। तो आप समझ सकते हैं कि jharkhand का क्या इंपॉर्टेंस है आपके pt में, और साथ ही साथ मेंस में भी जब मैं मेंस का डिस्कशन करूंगा उस वक्त बताऊंगा। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात और भी आप लोगों के साथ कर लेता हूँ कि आपको कौन सा बुक से पढ़ाई करना है। एक तो सबसे पहली बात है बुक पढ़ेंगे या फिर नोट्स पढ़ेंगे, ये स्टूडेंट के बीच में बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है। और साथ ही साथ एक बात और भी उभर करके आता है कि सर नोट्स मैं कैसे अपना प्रिपेयर करूं, क्योंकि सपोज that एक बार में आपका एग्जाम नहीं निकला तो आप ऐसा तो नहीं कि छोड़ देंगे एग्जाम, या फिर आप प्रिपरेशन करना छोड़ देंगे, नेक्स्ट अपॉर्चुनिटी का आप अवेल नहीं करेंगे, बिल्कुल करेंगे आप। तो उसके लिए आपको हो जाता है कि अपना हैंड नोट्स भी बनाना। मैं ये तीन मुख्य बिंदु पर बात कर लेता हूँ। सबसे पहले बुक अगर पढ़ना चाहते हैं तो यहाँ पे तीन बुक मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले उड़ान का बुक आप पढ़ सकते हैं, पतंजलि का बुक्स बुक पढ़ सकते हैं और मनीष रंजन सर का बुक ये पढ़ सकते हैं। ये तीनों बुक को आप अच्छे से अगर पढ़ लेते हैं, इनमें से कोई भी एक बुक को आप उड़ान को रिकमेंड कर सकते हैं, पतंजलि को रिकमेंडेशन पे रख सकते हैं, मनीष रंजन सर का बुक को आप आधार मान करके पढ़ सकते हैं। आप अगर एक बुक को लेकर के चलेंगे तो बहुत ज़्यादा आपका बेनिफिट होगा, लेकिन अगर तीनों को आप पढ़ते हैं तो आपका माइंड बहुत ज़्यादा डेवलप हो जाएगा। किस तरह से चीज़ों को यहाँ पे फ्रेम करके लिखा गया है अलग-अलग तरीके से, इस बुक में किस तरह से लैंग्वेज में लिखा गया है, इसमें कि बाकी कंटेंट तो एक ही है। इसमें मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आपका जो मेंस का पेपर होगा उसमें एक जो सेक्शन होता है डी का, वो बिल्कुल आपका jharkhand से रिलेटेड होता है, उसमें आप मेंस को फ्रेमिंग अच्छा से कर पाएंगे। बस इतना ही सी बात था। अब रही बात नोट्स का, अगर आप कोचिंग किसी जगह से किए हैं और आपके पास नोट्स है तो आप नोट्स से अपना प्रिपरेशन भी कर सकते हैं। और नोट्स जो होता है बहुत वेल एक्सपर्ट टीचर्स के द्वारा भी वो चीज़ आपका तैयार किया जाता है। वैसे ऐसा बात नहीं है कि बुक भी वेल एक्सपर्ट टीचर या ब्यूटीफुल माइंड तरीके से नहीं तैयार किया जाता, वो भी तैयार किया जाता है, लेकिन नोट्स में क्या है कि बहुत प्रिसाइज और छोटे तरीके से उसमें लिखा रहता है, आप उसको पढ़ करके ऑब्जेक्टिव आसानी से लगा सकते हैं। रही बात तीसरा में कि आपको नोट्स अपना खुद का कैसे बनाना है, तो मैं बताना चाहूँगा कि आप तीनों बुक को जब पढ़ते हैं तो तीनों बुक से कंपाइल करके अपना खुद का हैंड नोट्स आप बनाइए। क्योंकि मैं बताना चाहूँगा आपको कि अगर आप अपना हथियार खुद से बनाते हैं ना तो उसको बहुत आत्मविश्वास के साथ आप चला सकते हैं और कम समय में आप रिजर्व, रिविजन भी कर सकते हैं। तो आपको खुद का अगर अभी देखिए मैं बोलूँगा तो बोलेंगे कि सर समय नहीं होता है बहुत ज़्यादा, तो आप बिल्कुल भी मत बनाइए, आप बुक को पढ़ना स्टार्ट कीजिए। अगर आपके पास समय है तो डेली एक घंटा, एक घंटा एटलीस्ट कम से कम आप अपना नोट्स बनाने में दीजिए। बाकी बात अगर आप नोट्स नहीं भी बनाते हैं तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि अभी इसी मेरे चैनल में ये सारे चीज़ों का वीडियो अब बना हुआ है और विद डिटेल्स एक्सप्लेनेशंस के साथ में आठ प्रश्न यहाँ से पूछे जाएंगे। मैंने भी आपका उड़ान से, मनीष रंजन से, पतंजलि से और अदर सोर्सेज से उठा कर कंपाइल करके मैंने बनाया हुआ है नोट्स और उसी के आधार पर मैंने भी वीडियो बनाया हुआ है। आप वहाँ से देख सकते हैं, समझ सकते हैं। ट्रैवलिंग में है, कभी फ्री टाइम पे है, बोरिंग है, तो आप वीडियो को देख करके वहाँ से समझ सकते हैं, क्योंकि jharkhand आपको एनी how किसी भी कॉस्ट पर आपको तैयारी करके अच्छा सा चलना है। ये मैंने बुक के बारे में बताया, नोट्स के बारे में बताया, खुद का नोट्स कैसे बनाना है, syllabus क्या है, ये तमाम चीज़ें इस वीडियो में मैंने बात किया। वीडियो अगर पसंद आया हो दोस्त तो सब्सक्राइब करना चैनल को बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। ये आपका अफेक्शंस, प्यार, जो आपका अटैचमेंट है, ये हमको बहुत बूस्टअप करता है और मोटिवेट करता है। और वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक भी करें और कोई सवाल हो तो कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा, मुझे इंतज़ार रहता है आप सभी का ब्यूटीफुल कमेंट्स का। Thank you, thank you very much, all the best.